मैं पिछले 10 साल से CLC में जुड़ा हुआ हूँ। मेरे टीचिंग कैरियर की शुरुआत भी CLC से ही है और 10 साल हो गए। तो पॉजिटिव इन्वायरमेंट की बात करूँ, यदि बच्चों को छोड़ दो, एक एम्प्लॉय के लिए भी ये है कि यदि मैं बीमार हूँ, मैं किसी दिन छुट्टी पे हूँ, तो बॉस का फोन आता है कि यार क्या हुआ तेरे को। वो पूछते हैं कोई प्रॉब्लम चल रही है तो उसका सॉल्यूशन होता है। तो एक एम्प्लॉय के लिए इससे बड़ा पॉजिटिव एनवायरनमेंट कहीं नहीं हो सकता कि संस्था का मालिक उस पूरी बात को समझता है और आपकी हेल्प, काम की हेल्प में तैयार रहते हैं। यदि मैं पर्टिकुलरली किसी टॉपिक की बात करूं तो मैं एकेडमिक्स पे बात करना चाहूंगा। हम बच्चे को शुरुआत में ही पूरा 18 दिन में हम उसे क्या पढ़ाएंगे एक शेड्यूल के साथ प्रॉपरली उसे दे देते हैं। तो मेरी गार्जियन से अपील है, यदि आप SIKAR आ रहे हैं, इंस्टीट्यूट आप CLC भी विजिट करेंगे, दूसरे भी विजिट करेंगे, तो एक दफा एक बिल्कुल
करने भी चाहिए, करने भी चाहिए, तभी पता लगेगा कि हीरा कौन है, कांच का टुकड़ा कौन है।
तो एक दफा वहां पढ़ने वाले पुराने बच्चों से पूछ के जरूर देखें कि क्या बेटा कहीं ऐसा तो नहीं हुआ कि दिसंबर के बाद आपके सिलेबस को बिल्कुल स्पीडली पूरा करवा दिया गया हो। जनवरी फरवरी मार्च में पता ही नहीं चला कि इंपॉर्टेंट टॉपिक तो जल्दी से निपटा दिए और जो टॉपिक बहुत कम इंपॉर्टेंट थे, एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन
इंपॉर्टेंट है का जो गुरुजी को कम आ रहे थे, एग्जाम में सारे इंपॉर्टेंट होते हैं जो गुरुजी को कम आ रहे थे ऐसे।
कम आ रहे, तो हमारे यहाँ ये सिस्टम नहीं है। हम सारे टॉपिक्स को बराबर समय देंगे। एग्जाम में जिससे क्वेश्चंस ज्यादा आते हैं उस टॉपिक पे पूरा स्ट्रेस रखा जाएगा। यदि बच्चे की मेंटरशिप की बात करें तो बच्चा जब कोचिंग में एंटर होता है तो उसकी बायोमेट्रिक अटेंडेंस होती है 2 से 3 दिन तक। यदि आपका बच्चा अब्सेंट है तो घर पे मैसेज भी आता है डेली, लेकिन यदि आपका बच्चा 2 से 3 दिन लगातार अब्सेंट है तो कोचिंग का कोई मैनेजमेंट का पर्सन आपको फोन करेगा। वो पूछते हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं हो गया कि बच्चा जानबूझ के कोचिंग नहीं आ रहा है, किसी रीजन से नहीं आ रहा है, तो हम उसको सोल्व करते हैं। हम हमारे बच्चों पे क्या ध्यान देते हैं, यदि लास्ट के टाइम में बच्चा टेस्ट नहीं दे रहा है तो हम उस बच्चे पर प्रॉपर ध्यान देते हैं। बच्चे का पता किया जाता है कि बच्चा है कहाँ, वो टेस्ट क्यों नहीं दे रहा है, नहीं दे रहा है तो उसे बुलाया जाता है, उसे समझाया जाता है कि बेटा आपका जो टेस्ट है वो किस हिसाब से एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। इसका प्रूफ हम आपको देंगे कि कितने बच्चों को हमने एग्जाम के समय टेस्ट के लिए वापस से बुला के दिलवाया है। वो बच्चों से आपको रिजल्ट के बाद रूबरू करवाएंगे, अभी करवाना सही नहीं होगा। बाकी यदि हम प्रॉब्लम काउंटर की बात करें तो हम बच्चों के लिए NEET और JEE के सेपरेट प्रॉब्लम काउंटर्स चलाते हैं। अब लगभग जगह प्रॉब्लम ये होती है कि आपका टीचिंग टीम छोटा है तो वहां पे टीचर्स आपको जो क्लासरूम में पढ़ा रहे हैं वो डाउट काउंटर पे नहीं मिलेंगे। हमारे यहाँ ये सिस्टम नहीं है साहब।
हमारे यहाँ जब शेड्यूल आता है टीचर के पास तो डाउट काउंटर का टाइमिंग होता है और टीचर आपको डाउट काउंटर पे उस समय प्रॉपरली मिलेंगे। NEET डिवीजन में NEET के टीचर्स मिलेंगे, JEE डिवीजन में JEE के टीचर्स मिलेंगे और वो मिलेंगे जो आपको क्लासरूम में पढ़ाते हैं ताकि आपके डाउट्स प्रॉपरली सोल्व हो सकें। तो मैं अपनी बात यही कहना चाहूंगा कि जब भी आप SIKAR आए, इंस्टीट्यूट विजिट करेंगे, CLC को कंपेयर जरूर करना, हमारे बच्चों से पूछना कि कहीं आपका शेड्यूल कैसे हुआ है और दूसरे बच्चों से पूछना कि आपका शेड्यूल कैसा हुआ है, तो हम औरों से बहुत बेहतर पाए जाएंगे। तो इस पे आप जरूर एक बार काम करें। Thank you.